तो मूवी की शुरुआत में हम एक लड़के को देखते हैं जिसका नाम मनु होता है और वो जिम में पूरी जान लगाकर वर्कआउट कर रहा होता है। मनु एक बॉडी बिल्डर था और अपने शहर में होने वाले वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में गोल्ड लाने के लिए प्रैक्टिस कर रहा था और उस चैंपियनशिप को जीतना ही उसका सबसे बड़ा सपना था। तभी वहाँ पर उसके दो दोस्त आते हैं जो कि शक्ल से जुड़वा थे और वो मनु को बताते हैं कि कल हमारे जिम में एक जुम्बा टीचर आ रही है तो उसके लिए हमें स्पेस खाली करना होगा और लड़कियां अगर आएंगी तो लड़के भी उनके पीछे पीछे जरूर आएंगे, जिसके चक्कर में हमारा जिम खूब कमाई करेगा। अब इसके बाद हम मनु को अपने घर में देखते हैं जहां पर उसके पिताजी उसे डांट लगा रहे होते हैं कि तुम कुछ भी काम नहीं करते हो, बस सारा दिन जिम करते हो, कुछ दो चार पैसे कमा के लाओ तो अच्छा भी है। मनु के लिए पापा की ये डांट कोई नई बात नहीं थी क्योंकि वो हर रोज ऐसे ही बोलते रहते थे। तो मनु भी कह देता है कि एक दिन मैं खूब सारे पैसे कमाकर लाऊंगा, तब आपका सारा कर्ज चुका दूंगा। पिताजी तब भी उसे डांटे ही जा रहे होते हैं। तभी मन्नू को डिफेंड करने के लिए उसके दादाजी बीच में आ जाते हैं और दो चार बातें बोलकर मन्नू के पिताजी की बोलती बंद कर देते हैं। मन्नू की माँ बहुत साल पहले गुजर गई थी, तो अब एक हिसाब से मन्नू के पिताजी सिंगल ही थे। तो उनका चक्कर किसी पाकिस्तानी मुस्लिम औरत से चल रहा था, तो दादाजी उसी बात का टॉन्ट मारकर उसे चुप करा देते हैं। अब हम देखते हैं कि मन्नू अपने रूम में होता है, तभी वहाँ पर उसकी दो बहनें आ जाती हैं और उससे उसकी शादी की बात करने लग जाती हैं क्योंकि दिन ब दिन उसकी उम्र बढ़ती जा रही थी, लेकिन अब तक उसे कोई भी लड़की नहीं मिली थी। मन्नू कहता है कि मैं पहले अपनी लाइफ में कुछ करना चाहता हूँ, फिर उसके बाद ही अपने पसंद की लड़की से शादी करूंगा। मन्नू की बहनें बिल्कुल एक माँ की तरह उसका ख्याल रखती थीं और वो बहन से ज्यादा उसकी माँ ही थी, क्योंकि माँ के गुजर जाने के बाद उन्होंने ही मन्नू को पाला था, इसीलिए वो उसकी कुछ ज्यादा ही केयर करती थी। अब हम एक लड़की को देखते हैं जिसका नाम मानवी होता है और वही मन्नू के जिम में एज ए जुम्बा टीचर बनके आई होती है। मन्नू जैसे ही मानवी को देखता है तो उसकी खूबसूरती में खोसा जाता है और उसे इम्प्रेस करने के लिए थोड़ा चौड़ में खड़े होकर इंग्लिश में हाय हेलो करने लग जाता है। पहली नजर में देखते ही जो प्यार होता है शायद वही मन्नू को मानवी से हो गया था और अब उसकी नजरें उससे हट ही नहीं रही थी। मानवी की खूबसूरती कुछ ऐसी थी कि वहाँ जिम करने वाले सभी लड़कों की नजर उस पर टिक सी गई थी और मन्नू के साथ साथ बाकी लोग भी उसकी खूबसूरती को निहारे जा रहे होते हैं। मानवी का एक लड़के से जल्द ही ब्रेकअप हुआ होता है और उस लड़के की अब शादी हो रही होती है, तो उस चीज को लेकर मानवी थोड़ा सा अपसेट हो जाती है। तभी मानवी की फ्रेंड उसे समझाती है कि तुम इतनी खूबसूरत हो कि तुम्हें इससे भी अच्छा कोई लड़का मिल ही जाएगा, तो इसे छोड़ो और लाइफ में आगे बढ़ो। अब हम देखते हैं कि मानवी अपने पिताजी से बात कर रही होती है और पिताजी उसका हाल चाल ले रहे होते हैं। मानवी का परिवार अंबाला में रहता था और मानवी अपने आप को एक्सप्लोर करने के लिए चंडीगढ़ आई हुई थी। यहाँ पर हमें पता चलता है कि कुछ कारण की वजह से मानवी की माँ उससे बात नहीं करती है, लेकिन मानवी के पिताजी उसे हर कदम हर टाइम पर सपोर्ट करते थे। लेकिन मानवी की माँ उससे किस वजह से बात नहीं करती थी ये आपको आगे पता चल जाएगा। अब हम देखते हैं कि मनु के जो कोच होते हैं उनका जन्मदिन होता है, तो सभी बॉडी बिल्डर्स उनका जन्मदिन मना रहे होते हैं। वहीं पर मन्नू का कॉम्पिटिटर भी मौजूद होता है जो कि हर साल चैंपियनशिप जीत जाता था और मन्नू हमेशा सेकंड आता था।
अब उसके कोच उस टाइम पर उन दोनों के बीच रस्सी से गाड़ी खींचने का मुकाबला रखवाते हैं तो उसमें भी सैंडी जीत जाता है और मन्नू को फिर से हार का स्वाद चखना पड़ जाता है। अब इस बात का फ्रस्ट्रेशन वो जिम में वर्कआउट करके निकाल रहा होता है और ज़रूरत से ज़्यादा तेज़ी से वर्कआउट कर रहा होता है, जिसके चलते बारबेल सीधा उसके नाक पर जा लगती है और नाक से खून बहना शुरू हो जाता है। उस टाइम पर जिम में कोई भी मौजूद नहीं था, लेकिन किस्मत से वहाँ पर मानवी आ जाती है, तब वो मन्नू को हॉस्पिटल लेकर जाती है। मन्नू का इलाज कराने के बाद वो उसे उसके घर छोड़ने के लिए जाती है तो सभी लोग मन्नू के साथ मानवी को देखकर काफ़ी हैरान हो जाते हैं, क्योंकि इससे पहले तो मन्नू को डंबल्स के अलावा किसी लड़की के साथ नहीं देखा था। मन्नू की दोनों बहनें और उसके पिताजी सभी लोग यही सोचने लग जाते हैं कि मन्नू का उस लड़की के साथ कोई चक्कर चल रहा है तो उनके अंदर एक उम्मीद जग जाती है कि अब मन्नू तो शादी कर ही लेगा। अब मानवी ने मन्नू की जो इतनी मदद करी थी उसको thanks कहने के लिए मन्नू उसे लंच पे चलने के लिए इनवाइट कर देता है। और वैसे भी अंदर ही अंदर मनु मानवी को पसंद करने ही लगा था तो उसे मानवी से अच्छे से मिलने का बहाना भी मिल ही गया था। अब दोनों ही लोग एक होटल में लंच करने के लिए मिलते हैं, तभी मन्नू मानवी को ये बताने लगता है कि उसे चैंपियनशिप जीतनी है, लेकिन हर बार लास्ट मोमेंट में वो हार जाता है। इस बात पर मानवी कहती है कि तुम्हें जुम्बा ट्राई करना चाहिए, जिससे कि बॉडी में लचक आएगी और तुम्हें वेट लिफ्टिंग करने में मदद मिलेगी। लंच हो जाने के बाद दोनों लोग टहलने के लिए निकल जाते हैं। तभी मनु बताता है कि मेरी फैमिली जितनी देखने में अच्छी है, उतनी अच्छी है नहीं, क्योंकि सब एक से बढ़कर एक हैं, लेकिन मुझसे प्यार बहुत करते हैं। अब मन्नू के पूछने पर मानवी बताती है कि वो घर की एक लौती है और उसके पापा उससे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन मम्मी से ज़्यादा बातचीत नहीं हो पाती, क्योंकि जो मैं हूँ उस चीज़ को वो एक्सेप्ट नहीं कर पाई। मन्नू अब मानवी के प्यार में धीरे धीरे पिघलना शुरू हो गया था और उसके कहने पर उसने मानवी की जुम्बा क्लासेस भी ज्वाइन कर ली थी, लेकिन तभी वहाँ पर मन्नू की दोनों बहनें आ जाती हैं और वो क्लास को ज्वाइन करते हुए जुम्बा डांस करने लग जाती हैं और तभी मन्नू वहाँ से रफू चक्कर हो जाता है। अब इस सीन से हमें पता चलता है कि मन्नू की दोनों बहनें कितनी ज़्यादा चंट हैं कि वो मानवी के बारे में और भी ज़्यादा जानने और जासूसी करने के लिए उन्होंने जुम्बा क्लासेस तक ज्वाइन कर ली थी, ताकि उन्हें पता चलता रहे कि मन्नू और मानवी के बीच क्या चल रहा है। हम देखते हैं कि अब होली का दिन आ जाता है और मन्नू के घर पर होली का जश्न चल रहा होता है, जहाँ पर सभी लोग मस्ती से नाच गा रहे होते हैं और वहीं पर मानवी भी मौजूद होती है, जो कि मन्नू ने उसे होली में इनवाइट किया था। वहाँ पर खूब मज़े के साथ सब भाँग के नशे में झूम रहे होते हैं। तभी मानवी और मन्नू आमने सामने आ जाते हैं और उनकी आँखों ही आँखों में बातें होना शुरू हो जाती हैं। तभी मन्नू उसे एक रूम में लेकर जाता है और उसके करीब जाकर अपने होठों को उसके होठों से मिला देता है। मानवी उस टाइम थोड़ा पीछे हटते हुए कहती है कि मुझे तुम्हें कुछ बताना है, लेकिन मनु उस वक्त जिस ऊंचाई पर था उस टाइम उसे बस मानवी के करीब जाने की इच्छा हो रही थी।
तो वो दोबारा से उसके करीब जाते हुए अपने होठों को उसके होठों से मिला देता है और उसकी बातों को अनसुना करते हुए उसकी और भी ज्यादा गहराई में जाने लग जाता है। मानवी मनु की बॉडी से निकली गर्माहट को महसूस करते हुए वो भी उसे जोर से पकड़कर अपनी गहराइयों में उतारने लग जाती है और तब वो भूल जाती है कि वो उसे क्या कहने वाली थी। और देखते ही देखते उन दोनों में वो प्रोसेस शुरू हो जाता है जो हम अक्सर अपने लव पार्टनर के साथ करते हैं। अब ऐसे ही नर और मादा के बीच सहवास की प्रक्रिया जारी रहती है और दिन प्रतिदिन सुबह शाम जब भी मौका मिले ये दोनों ही बेड पर एक दूसरे के ऊपर उछल कूद करते ही रहते थे। अब ये जो बेड पर मेहनत चल रही थी उसमें दोनों लोगों की अंडरस्टैंडिंग थी और दोनों लोगों को एक दूसरे के साथ मेहनत करके पसीना बहाने में काफी आनंद आ रहा था, इसीलिए दोनों लोग हमेशा ही पसीना बहाते रहते थे। अब एक दिन मनु खुशी खुशी मानवी से कहता है कि तुम बाकी लोगों से बिल्कुल अलग हो, मुझे तुमसे प्यार हो गया है, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? ये सवाल सुनने के बाद मानवी खुश तो होती है, लेकिन उसके चेहरे पर टेंशन सी नजर आने लग जाती है। मनु को लगता है कि शायद अभी वो मेरे साथ कंफर्टेबल नहीं है, इसलिए वो कहता है कि मैं तुम्हारे लिए जुम्बा भी सीख लूंगा और इंग्लिश भी, तब तो शादी कर लोगी ना। मानवी कहती है कि जो तुम सोच रहे हो वो बात नहीं है। मानवी घबराते हुए और काफी सोच समझकर मनु को बताती है कि वो एक ट्रांस गर्ल है। मनु को समझ ही नहीं आता कि आखिर ट्रांस गर्ल होता क्या है। मानवी बताती है कि पहले मैं लड़का थी, लेकिन अंदर से मैं लड़की थी, तो इसलिए मैंने अपना ऑपरेशन करवा लिया और पूरी तरह से लड़की बन गई। वो इस बात को प्रूव करने के लिए मनु को अपनी पहले की फोटोज भी दिखाती है जब वो एक लड़का थी। ये सारी बातें सुनने के बाद मनु के एकदम होश उड़ जाते हैं, क्योंकि एक तरह से उसे बहुत बड़ा झटका प्लस धोखा मिला था, जिसे सुनने के बाद वो एकदम सुन्न पड़ जाता है। अब वो सोचने लग जाता है कि उसने एक लड़के के साथ संभोग किया है और अब तक उसकी ही गहराइयों में गोते लगाते आ रहा था। मानवी उसे बार बार समझाने की कोशिश कर रही होती है कि अब वो लड़का नहीं बल्कि पूरी लड़की बन चुकी है, लेकिन मनु उसकी एक भी बात सुनने को तैयार नहीं होता, क्योंकि उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या होता है। वो जाते जाते मानवी को धमकी देकर जाता है कि उसने उसको धोखा दिया है, तो अब वो उसकी जिंदगी बर्बाद कर डालेगा। अब मनु ये सारी बातें जाकर अपने जुड़वा दोस्तों को बताता है, तो वो भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि मानवी लड़की है या लड़का है, और अगर लड़का है तो मनु ने उसके साथ संभोग कैसे कर लिया। मनु कहता है कि संभोग जैसे किया जाता है वैसा ही किया और उस टाइम पर कुछ अलग लगा भी नहीं, बल्कि नॉर्मल से भी ज्यादा अच्छा लगा, लेकिन पता नहीं था कि कुछ ऐसा भी होगा। मानवी अगले दिन मनु से उस बारे में बात करने के लिए आती है, लेकिन मनु उसे बिल्कुल ही इग्नोर कर देता है और उससे बात तक नहीं करता। मनु भले ही मानवी को इग्नोर कर रहा था, लेकिन कहीं न कहीं उस बात का गुस्सा उसके अंदर भरा पड़ा था, तो वो उसी गुस्से में खुद ही मानवी के पास जाता है और इल्जाम लगाने लगता है कि तुम्हें तो बस संभोग चाहिए था, तो मेरी इज्जत क्यों खराब करी, और अब तुम चंडीगढ़ छोड़कर चली जाओ वरना बहुत बुरा होगा।
मनु द्वारा ऐसी बदतमीजी भरे तरीके से बात करने पर मानवी कहती है कि तुम्हारे जैसे बहुत लोग मेरी जिंदगी में आए ऐसे ताने मारने के लिए, लेकिन मैं तो बचपन से ही ये सब सहती आ रही हूँ, तो मुझे अब इन बातों से फर्क नहीं पड़ता और मैंने तुमसे कोई झूठ नहीं बोला, बस अपनी पिछली जिंदगी के बारे में नहीं बताया और अब तो तुम आजाद हो तो जिसके साथ जैसे लाइफ जीनी है जी सकते हो। मनु जितने गुस्से में उसके पास गया था उतना उसे कुछ भी नहीं कह पाता, क्योंकि मानवी बचपन से ताने सुन सुनकर इतना स्ट्रांग हो गई थी कि मन्नू के तानों से उसे कोई भी फर्क नहीं पड़ा था। मन्नू अब अपने में ही परेशान था कि आखिर वो करे तो करे क्या। उधर मन्नू के परिवार वाले मन्नू और मानवी को लेकर अलग सपने सजोए जा रहे थे कि उन दोनों की जल्द ही शादी हो जाए तो अच्छा है, लेकिन मन्नू तो मानवी की सच्चाई जानने के बाद उसे एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहा था, तो शादी तो क्या ही करता। अब मन्नू फिर से मानवी के पास जाता है और उससे कहता है कि तुम मेरे घर वालों से कह दो कि हम दोनों अब साथ नहीं हैं, क्योंकि वो मेरी बात तो सुनेंगे नहीं, इसलिए तुम्हें ही आना पड़ेगा ताकि वो सभी लोग हमारे बारे में सपने देखना बंद कर दें। मानवी उससे कहती है कि अपने घर वालों को जाकर ये सच बता दो कि मैं ट्रांस गर्ल हूँ, तो वो खुद ही सोचना छोड़ देंगे, लेकिन तुम ये बता नहीं सकते क्योंकि इसमें तुम्हें अपनी बेइज्जती लगेगी, तो इसलिए बेहतर है कि तुम्हें जो करना है करो, मैं कुछ भी नहीं करने वाली। मनु अब सोच में पड़ जाता है कि आखिर वो करे तो करे क्या, क्योंकि वो मानवी से ना तो दूर जा पा रहा था और ना ही उसकी सच्चाई को एक्सेप्ट कर पा रहा था। अब वो मानवी के बदलाव के बारे में और अच्छे से जानने के लिए इंटरनेट पर ट्रांस गर्ल के बारे में जानकारी लेने लग जाता है और वो ये भी देखता है कि ऑपरेशन करके एक लड़का लड़की कैसे बनता है। मनु भी अपनी जगह पर गलत नहीं था, हम में से कोई भी होता तो उसको भी ऐसा ही फील हो रहा होता जो इस वक्त मनु फील कर रहा था, क्योंकि जिससे आप प्यार करते हैं वो कोई बहुत बड़ी बात आपसे छुपा कर रखे और काफी कुछ हो जाने के बाद बताए तो उस चीज को एक्सेप्ट कर पाना थोड़ा मुश्किल सा हो जाता है। लेकिन मन्नू अब धीरे धीरे उस चीज को समझकर और उसके बारे में जानकारी लेकर मानवी की सच्चाई को समझने की कोशिश करने लगा था। अब हम देखते हैं कि मन्नू ट्रैफिक में खड़ा होता है, तभी उसे एक किन्नर दिखाई पड़ती है, तो वो उसी से बात करके अपनी प्रॉब्लम शेयर करने का सोचता है। मन्नू की सारी बात सुनने के बाद किन्नर कहती है कि तुम्हें जब वो अच्छी लगती है, तुम्हारा ख्याल रखती है, तुम्हारे सुख दुख को वो अपना मान के चलती है और तुम्हें उसके साथ संभोग करने में भी आनंद आता है, तो उसके साथ रहने में प्रॉब्लम ही क्या है। मन्नू के चेहरे पर तब भी थोड़ी सी कंफ्यूजन दिखाई पड़ रही होती है, तो किन्नर कहती है कि मैं तुम्हें एक डॉक्टर के पास भेजती हूँ, तुम उसके पास जाओ, तब तुम्हारी सारी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। अब इन दोनों में बातें चली रही होती हैं कि तभी वहां पर मन्नू की बहन आ जाती है और मन्नू को किन्नर से बात करता देख उसके होश उड़ जाते हैं और तब उसे समझ आता है कि जरूर कुछ गड़बड़ है। किन्नर ने जिस डॉक्टर से मिलने को कहा था, मन्नू अपने जुड़वा दोस्तों के साथ वहीं पर चला जाता है। डॉक्टर उसे समझाती है कि इंसानों का पुरुष या औरत होना ये हमारा दिमाग डिसाइड करता है, शरीर नहीं। मानवी का शरीर बेशक लड़के का था, लेकिन उसका दिल, दिमाग और सोच सब लड़की का था, तो जो गलती भगवान से हो गई उसे मानवी ने ऑपरेशन करवा के सही करवा लिया। अब आपको इससे ज्यादा जानकारी दे सकती हूँ, लेकिन अभी आपको जानकारी की नहीं बल्कि हिम्मत की जरूरत है कि आप उसे वैसे ही एक्सेप्ट कर पाएं जैसे कि अभी वो है।
ये सारी बातें बाहर खड़ी उसकी बहन सुन रही होती है और तब उसे पता चल जाता है कि मानवी अभी तो लड़की है, लेकिन पहले लड़का थी और वो अपनी दूसरी बहन को फोन करके जिम में आने को कह देती है। अब मन्नू जब घर जाता है तो घर का माहौल एकदम गर्म होता है, क्योंकि सभी लोगों को मानवी के बारे में पता चल चुका था। वो लोग भी उसे इस तरह से एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं थे, इसलिए वो मनु को मानवी से दूर रहने को कह रहे होते हैं। मनु उस वक्त कोई भी जवाब नहीं देता और चुपचाप वहाँ से चला जाता है। मनु के दोस्त उसे बताते हैं कि तुम्हारी दोनों बहनें जिम में आई थीं और वहाँ मानवी की बहुत बेइज्जती की तो उसे वहाँ से मजबूरन जाना पड़ा। तभी मन्नू के दोस्त के मोबाइल में एक वीडियो आती है जिसमें कि दिख रहा होता है कि मन्नू की बहनें मानवी को बेइज्जत कर रही होती हैं और किसी ने उसी चीज की वीडियो बना के सोशल मीडिया पर डाल दिया था और अब हर जगह वही वीडियो वायरल हो रही थी। ये सब जानने और देखने के बाद मन्नू का खून एकदम खौल उठता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था क्योंकि मानवी के साथ जिसने बदसलूकी की थी वो उसकी सगी बहन ही थी। मानवी अब शहर छोड़ने का सोच चुकी थी तो वो अपने कपड़ों की पैकिंग कर रही होती है। तभी उसके पास एक कॉल आता है जिससे कि पता चलता है कि उसके पापा की तबीयत खराब हो गई है और वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं। मानवी भागते दौड़ते हॉस्पिटल जाती है तो उसे वहाँ पता चलता है कि उसके पापा को हार्ट अटैक आ गया था, इसीलिए उनको तुरंत ही हॉस्पिटल लाना पड़ा। वहीं पर मानवी की माँ भी मौजूद होती हैं, लेकिन जब वो मानवी को देखती हैं तो उसे एकदम अनदेखा कर देती हैं, जैसे कि वो उसकी बेटी ही ना हो। शायद इसीलिए मानवी की अपनी माँ से बातचीत नहीं होती थी, क्योंकि उसकी माँ ने तो उसे बेटा जन्म दिया था, पर अब वो बेटी बन गई थी, इसीलिए वो उसे एक्सेप्ट नहीं कर पा रही थी। उधर मनु मानवी की तलाश में हर जगह भटक रहा होता है, लेकिन उसे कहीं भी मानवी नहीं मिल रही होती और ना ही उसका कॉल लग रहा होता है। तो वो मानवी के दोस्त के पास पहुंच जाता है और उससे मानवी से मिलवाने की रिक्वेस्ट करने लग जाता है। अब हम देखते हैं कि मानवी की दोस्त मनु को भी हॉस्पिटल ले आती है, लेकिन जैसे ही मानवी उसे देखती है तो उसका मूड और ऑफ हो जाता है। तभी मनु वहाँ खड़ी मानवी की फैमिली से बातचीत करने लग जाता है और उस टाइम पर काफी ऑकवर्ड सी सिचुएशन बन जाती है, क्योंकि मानवी की फैमिली पहली बार ही मन्नू से ऐसे मिल रही थी तो उन्हें नहीं पता था कि वो मानवी का क्या लगता है। मानवी की माँ मानवी से कहती है कि तुम अपने दोस्तों को लेकर यहाँ से चले जाओ और पता नहीं तुम कितना बदनामी करवाओगे। माँ की ये बात सुनकर मानवी काफी दुखी हो जाती है और वो कहती है कि आपको तो मेरा नाम लेने में भी बदनामी लगती है, मुझे रातों रात कोई शौक नहीं आया लड़की बनने का, ये मैं बचपन से ही थी और तब से मैंने आपको ही देखा है कि औरत बनना क्या होता है। एक बार बस अपनी बेटी बना कर देखिए, क्योंकि लड़का हो या लड़की, औलाद तो आपकी ही हूँ। इतनी सारी बातें कहने के बाद भी उसकी माँ बिल्कुल भी नहीं पिघलती और उन बातों को इग्नोर करके चली जाती है। अब थोड़ी देर बाद डॉक्टर बाहर आकर बताता है कि अब वो खतरे से बाहर हैं, लेकिन वो तब से मानवी नाम ही पुकारते जा रहे थे, तो वो ही अगर यहाँ रुके तो सही रहेगा, बाकी लोग यहाँ से जा सकते हैं। डॉक्टर की बात मानते हुए मानवी वहीं रुक जाती है और तब मन्नू भी उसका साथ देने के लिए वहीं पर रुक जाता है।
मनु मानवी के पास जाता है और उसके साथ उसकी बहनों ने जो भी किया था उसके लिए माफ़ी माँगता है। मानवी मनु के ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा थी तो वो उससे रूडली बात करते हुए कहती है कि तुम चाहते थे कि मैं तुम्हारी लाइफ से चली जाऊँ तो अब मैं जा चुकी हूँ और कल तुम्हारा कंपटीशन है तो उसकी तैयारी करो और यहाँ से चले जाओ। मनु उससे कहता है कि जब से तुम्हारी सच्चाई पता चली है तब से मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है और इसमें मेरी गलती नहीं है क्योंकि मैं गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा हूँ तो इससे पहले कभी ट्रांस गर्ल के बारे में कभी कुछ जाना ही नहीं। मनु कहता है कि तुम मुझे बहुत पसंद हो और जो तुम आज हो वही मानवी मुझे पसंद है और तुम जैसे भी हो वैसे ही मुझे पसंद हो, इसलिए मैं जानना चाहता हूँ कि क्या तुम भी मुझे पसंद करती हो या नहीं। मानवी उसे कुछ कह पाती उससे पहले वहाँ मन्नू के पिता और उसकी दोनों चंट बहनें आ जाती हैं और उसे घर वापस चलने को कहने लग जाती हैं। मन्नू अपने पिताजी से कहता है कि आप जिस औरत से प्यार करते हो उसे घर ले आओ, क्योंकि अब यही मौका है, वरना ऐसे ही समाज के बारे में सोचते रह जाओगे और तब आपके हाथ में कुछ भी नहीं रह जाएगा। मन्नू के पिताजी जो अब तक अपनी बेटियों का साथ दे रहे थे एकदम से पलट जाते हैं और अपनी महबूबा को घर लाने के लिए निकल जाते हैं। मानवी उस वक्त मनु से कुछ भी नहीं कह पाती और अपने पिताजी का ख्याल रखने के लिए वापस से हॉस्पिटल के अंदर चली जाती है। अब अगले दिन चैंपियनशिप का दिन आ जाता है और वहाँ मन्नू सैंडी और बाकी लोगों से मुकाबला करने को तैयार खड़ा होता है। कंपटीशन शुरू तो हो जाता है, लेकिन एक भी गेम में मन्नू जीत नहीं पा रहा होता और हर गेम सैंडी ही जीत रहा होता है। मानवी की गैर मौजूदगी में मन्नू को कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था और न ही उसके अंदर कंपटीशन जीतने का कोई जोश दिख रहा था, क्योंकि सारा ध्यान तो उसका मानवी के ही पास था। अब हम देखते हैं कि मानवी के पापा को होश आ जाता है और उनके बगल में मानवी और उसकी माँ बैठी होती है। यहाँ हमें देखने को मिलता है कि मानवी की माँ ने मानवी को लड़की के रूप में एक्सेप्ट कर लिया था, क्योंकि उन्हें एहसास हो गया था कि लड़की हो या लड़का, औलाद तो उनकी ही है। तभी मानवी को मन्नू के दोस्त का कॉल आता है और उसको चैंपियनशिप में आने को कहता है, क्योंकि मन्नू का बिल्कुल भी मन नहीं लग रहा था। मानवी जब वहाँ पहुँचती है तो उसे देखते ही मन्नू के चेहरे पर एकदम रौनक सी आ जाती है और अब उसके अंदर चैंपियनशिप जीतने का असली जोश भी आ जाता है। सैंडी अब तक वेट लिफ्टिंग में जीतते आ रहा था और इस बार उसने पाँच किलो वेट और बढ़ाकर वेट लिफ्टिंग करने में कामयाब हो गया था। मानवी के आने के बाद मनु में इतना जोश आ गया था कि पाँच किलो वेट और बढ़वा लेता है। इसके बाद अब मनु पूरी जान लगाकर वेट उठाने की कोशिश करने लग जाता है और मानवी की तरफ़ देखते हुए पूरे 150 किलो वेट उठाकर पूरे भारत में इतिहास रच देता है और उस चैंपियनशिप को जीतकर गोल्ड भी हासिल कर लेता है। यहाँ हम देखते हैं कि अब मन्नू की दोनों चंट बहनें भी पिघल चुकी थीं और उन्होंने भी मानवी को एक्सेप्ट कर लिया था और अब सभी लोग मन्नू के जीतने पर खुश थे। मनु मानवी को स्टेडियम के बीचों बीच लाता है और तब उससे उसी सवाल का जवाब पूछता है कि वो उसे पसंद करती है या नहीं। तभी मानवी खुशी खुशी उसे हाँ कर देती है और फिर दोनों लोग खुशी के मारे भरे स्टेडियम के बीचों बीच अपने होठों को चुंबक की तरह चिपका कर प्यार का इजहार करने लग जाते हैं और फिर मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है।
तो दोस्तों, इस मूवी के ज़रिए जो मैसेज देने की कोशिश करी गई है, वो हम सभी जानते हैं कि उसे असलियत में एक्सेप्ट करने में कई साल लग जाने वाले हैं, क्योंकि रियलिटी में हमें पता है कि हमारी सोसाइटी कैसी है और वो थर्ड जेंडर को किस निगाह से और किस सोच से देखती है। सोसाइटी का इतना दबाव रहता है कि जो लोग वाकई में लड़की या लड़का ना होने पर भी खुद को लड़की या लड़का जैसा फील करते हैं, वो भी कभी किसी को अपनी फीलिंग नहीं बता पाते, क्योंकि खुद भी उन्हें यकीन नहीं होता कि वो जो शरीर से हैं वो अंदर से अलग हैं और उन्हें ये डर भी रहता है कि अगर किसी को शेयर किया तो इंसान क्या सोचेगा और क्या समझ पाएगा भी या नहीं। हम अक्सर छक्का, हिजड़ा और ऐसे शब्दों को गाली देने या किसी का मज़ाक उड़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं और जिसका मज़ाक उड़ रहा होता है वो भी ये शब्द सुनकर चिढ़ता है, क्योंकि उसे लगता है कि जिन्हें ये बोला जाता है वो लोग अच्छे नहीं। और ऐसे ही समाज ने उन सभी को एक अलग ही पहचान दे दी है कि कोई अगर सच में कुछ भी फील करता हो तो वो बदनामी के डर से बता नहीं पाता। मान लीजिए कि अगर मैं ही फील करूँ कि मैं लड़का नहीं बल्कि अंदर से एक लड़की हूँ और ये बात अगर मैं अपने दोस्तों को बताऊँ या किसी भी करीबी इंसान को बताऊँ तो पहले तो वो मेरा मज़ाक बनाएगा, फिर ये बात हर जगह फैलेगी और ऐसे ही फिर हर कोई मेरा मज़ाक बनाएगा और फिर जब ये बात घर में पता चलेगी तो पता नहीं उनका क्या रिएक्शन होगा। अब ये चीज़ हर किसी पर भी लागू नहीं हो सकती क्योंकि बहुत से लोगों के पेरेंट्स काफ़ी सपोर्टिव होते हैं और समाज के द्वारा बनाए बेकार से नियमों को नहीं मानते और वो वही एक्सेप्ट करते हैं जो उनके बच्चों के लिए सही होता है। जिस तरह से मनु ने मानवी को एक्सेप्ट कर लिया, उस तरह के केसेस आपको काफ़ी देखने को मिल जाएँगे। तो ये भी नहीं है कि ये कोई एकदम अलग ही बात है, लेकिन कमाल की बात ये है कि जो चीज़ें हमें अपने एजुकेशन से पता चलनी चाहिए वो सब हमें एक मूवी के द्वारा जानने को मिलती हैं। तो आप समझ ही सकते हैं कि हमारी एजुकेशन में क्या कमियाँ हैं कि हम उन चीज़ों को भी नहीं जानते जो असल दुनिया में होती हैं, बल्कि उन्हें तो एकदम ऐसा बनाकर रखा गया है कि अगर हम उन्हें जान लें तो जैसे कोई पाप कर दिया हो। अब इस टॉपिक से रिलेटेड मैं बस यही कहूँगा कि मेरे कहने से आपकी सोच एकदम से तो नहीं बदल जाएगी। अब जैसे धीरे धीरे समाज में बदलाव आ रहा है, वैसे ही इस चीज़ को हम सभी लोग नॉर्मल लेने लगेंगे और ये समझने लग जाएँगे कि लड़का चाहे लड़की बने या लड़की चाहे लड़का बने, ये सारी चीज़ें नॉर्मल हैं, क्योंकि जो आप अंदर से फील करते हैं वही आपको बनने का मौका मिले तो किसी का हक नहीं बनता उसे रोकने का और उसे बदनाम करने का। वैसे अगर आपको कोई छक्का कहता है तो आप ये समझिए कि आपके अंदर मर्द और औरत दोनों की ही पावर्स हैं, मतलब आप सामने वाले से ज़्यादा पावरफुल हैं। बात करें अब एक्टिंग की तो हम सभी जानते हैं कि Ayushmann Khurrana की मूवी में हमेशा कॉमेडी के साथ साथ एक मैसेज ज़रूर रहता है जो कि हमारे समाज को आईना दिखाने का काम करता है और ये बताता है कि जिन चीजों से आप भागते हैं वो चीजें काफी नॉर्मल हैं और एक्सेप्ट करी जा सकती हैं। आयुष्मान ने इसमें एक पंजाबी बॉडी बिल्डर का रोल निभाया है जो कि उन पर काफी सूट कर रहा है और उन्होंने इस रोल के लिए काफी तगड़ी बॉडी भी बना ली ताकि रोल एकदम उन पर फिट बैठ सके। वहीं वानी कपूर की बात करें तो उन्होंने एक ट्रांस गर्ल का काफी अच्छे से रोल निभाया है और उनकी अब तक की बेस्ट परफॉर्मेंस मानी जा रही है। और वहीं बाकी जो सह कलाकार हैं उन्होंने भी अपने कैरेक्टर को काफी बढ़िया तरीके से निभाया है।
इस फिल्म के जरिए भले ही बहुत ही अच्छा मैसेज देने का ट्राई किया गया है, लेकिन ये मूवी उतनी अच्छी नहीं थी जितनी बधाई हो या फिर बाला थी। इस मूवी को आप अगर देखना चाहते हैं तो आप अपने नजदीकी सिनेमा घरों में देख सकते हैं और शायद आने वाले समय में ये किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर भी आ जाएगी, तो फिर आप इसे घर पर बैठकर भी देख सकते हैं। तो ये था एक्सप्लेनेशन Chandigarh Kare Aashiqui मूवी का।